लोकसभा चुनाव 2024 के प्रथम चरण का मतदान पूरा हो गया, लेकिन अगर आपको पता चले कि एक राज्य ऐसा है जहां पर करीब चार लाख वोटर्स अपना वोट डालने ही नहीं गए, मतदान केंद्रों पर ही नहीं गए, मतदाता जो कर्मी थे वो नौ घंटों तक इंतजार करते रहे, लेकिन एक आदमी तक वोट डालने नहीं पहुंचा, वहां के विधायक तक वोट डालने नहीं पहुंचे। अब आप कहेंगे कि भाई ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर ऐसी घटना हो गई, इतनी बड़ी बात हो गई और हमें तो पता ही नहीं है, आखिर क्यों नहीं गए ये? क्या modi जी के 400 पार नारे की खुशी में ये मतदान ही नहीं गए या फिर कोई और वजह थी? नमस्कार, मैं हूं girraj sharma और आप देख रहे हैं Saral Talk. वजह इसकी 400 पार के नारे की खुशी नहीं थी, बल्कि कुछ और थी। आपको आगे बता देंगे, लेकिन सबसे पहले आप सोच रहे हैं कि वो राज्य कौन सा है। उस राज्य का नाम है Nagaland. Nagaland के जो पूर्वी क्षेत्र हैं उसमें छह जिलों के करीब चार लाख से ऊपर मतदाता हैं, एक भी वोट डालने नहीं पहुंचा। अब आप कहेंगे भाई क्यों डालने नहीं पहुंचे, ऐसी क्या नाराजगी थी इनकी? क्या हमारे देश का जो निर्वाचन आयोग है उसके जो मुख्य चुनाव आयुक्त है राजीव कुमार, क्या उनसे कोई नाराजगी थी? क्या कोई उनसे मनमुटाव हो गया क्या? जी नहीं, उनसे तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन इनकी प्रमुख जो मांग थी वो एक अलग राज्य बनाने की थी। ये जो छह जिले हैं वो FNT यानी कि फ्रंटियर Nagaland टेरिटरी बनाने की मांग कर रहे हैं और इसके लिए इन्होंने बाकायदा पहले से सरकार को बता रखा था। और इसके साथ ही साथ इन जिलों के जो मतदाता हैं, जो नागरिक हैं, उनका कहना है कि इन क्षेत्रों में आर्थिक और सामाजिक विकास नहीं हुआ है, इसीलिए इन्होंने मतदान का बहिष्कार कर दिया इतने बड़े स्तर पर। सोचिए आप, जहां पर एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी विकास के डंके की बात करते हैं, वहां पर 10 साल में भी यहां पर आर्थिक और सामाजिक विकास नहीं हुआ है, जिसके चलते इन मतदाताओं को मजबूरी में बहिष्कार करना पड़ा। इतनी बड़ी खबर है, लेकिन क्या आपके कानों तक पहुंची? क्या आपको पता चली थी क्या? जरा सच बताइएगा। और यहां के जो 20 विधायक हैं उन्होंने भी वोट नहीं डाला। Nagaland के जो मुख्यमंत्री हैं Neiphiu Rio, उन्होंने कोहिमा में जाकर के मतदान किया। आपको बता दें कि ENPO यानी कि ईस्टर्न Nagaland पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन के आह्वान पर यह फैसला लिया गया था कि कोई भी मतदान नहीं करेगा। और आपको बता दें कि ये सात आदिवासी जो संगठन है उनका एक शीर्ष निकाय है उस क्षेत्र में। दोस्तों, इस घटना को आप किस तरह से देखते हैं और इस पर आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और इस वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ Saral Talk के Facebook, Twitter, Telegram, Instagram page को आप जरूर फॉलो कीजिए। अंत में सभी से एक अपील है कि Saral Talk को ज्वाइन व थैंक्स बटन से सपोर्ट कीजिए, जिससे हम और बेहतर कार्य कर सकें। नमस्कार।